Hello friends, my name is Ranjit और आप देख रहे हैं Ranjit Digital Marketing Export और आज की इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही एक अच्छे टोपिक के बारे में बताने जा रहा हूँ अगर आप के पास कुछ पूंजी है और आप रियल में यानि एक बिजनस के तोर पे आप कोई बिजनस स्टार्ट करना चाहते हैं तो उस चीज के बारे में बता रहा हूँ जिसको कहते हैं फ्रेंचाइजी लेना जी हैं तो फ्रेंचाइजी क्या होता है इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि फ्रेंचाइजी क्या होता है फ्रेंचाइजी कैसे लें और फ्रेंचाइजी लेते टाइम आपको किन बातों क्या धान रखना पड़ेगा किस तरह आप फ्रेंचाइजी का चुनाओ करें तीन बातों पे discuss करेंगे इस वीडियो में और आने वाली वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आप किसी company की specific franchise लेना चाहते हैं जैसे पतंजली का हो गया, अमूल का हो गया, लेस का हो गया, डेमेंड का हो गया, ओला, उबर, तो कैसे काम करते हैं franchise model, कैसे क्या किस website पे जाना है, क्या आपको document लगेगा, कितना पैसा लगेगा, उसके उपर बात करेंगे, फिलहाल इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ, अगर आप ये business करना चाहते हैं, अगर आप ये काम सुरू करना चाहते हैं, तो सबसे पहले इस business model को समझना होगा, तो सबसे पहले ये जानिये कि आज भारत में कम से कम साथ सो से लेके साथ सो पचास ऐसी देशी और विदेशी companies हैं, जो कि franchise model पे काम कर रही हैं, और मैंने यहां तक जब मैं research कर रहा तो पड़ा, कम से कम तीन लाख लोगों को direct रोजगार मिल रहा है, उसके साथ साथ भी रोजगार मिल रह तो सबसे पहले franchisee लेते टाइम आपको ध्यान क्या रखना चाहिए, तो सबसे पहले मैं बता देता हूँ, franchisee होता क्या है, franchisee एक कुछ नहीं होता, franchisee का मतलब सिर्फ इतना है कि आपको commission रूप में पैसे मिलते हैं और आपको उनका समान बेचना होता है, ठीक है, commission आपको मि इसको हम, मैं थोड़ा सा आपको और explain करूँ कि franchisee क्या होता है, तो franchisee में क्या होता है कि जितनी भी नामी, गिनामी companies हैं, मतलब जितने भी famous companies हैं, वो क्या करती हैं, कुछ नियम और सरते निकालती हैं, मतलब terms and condition अपने companies की निकालती हैं, और बोलती हैं कि हम ये franchisee दे रहे ह जिसको भी लेना है, security amount जमा कराओ, और ये सब होता है कि जब भी हमारा कोई outlet कुलेगा, तो इतने जगे होगी, इस तरीके का outlet होगा, मतलब बहुत सारी वही मैं कहा रहा हूँ, नियम और सरते लागू करती हैं, और market में बोल देते हैं कि कुछ सी को franchisee लेनी है, तो इतने ल करता है, उनका माल, लेकिन सबसे अच्छी खासियत ये होती है franchisee में कि आपको, मतलब किसी भी तरीके से उनके product को आप खुछ से promote नहीं करना है, companies नामी है, famous है, तो वो already TV pay advertisement है, hoarding, boarding, सब कुछ लगे रहते हैं, तो आपको कुछ नहीं करना होता है, आपके nearby आपका outlet खुला हुआ है, आपका माल बिखता है, ठीक है, तो ये रहता है franchisee का model, अब बात करते हैं कि franchisee लेते time आपको क्या धान रखना चाहिए, तो सबसे पहले आपको market research करना चाहिए, market research का मतलब क्या होता है, कि suppose करो आप आज देखो भारत को, अगर मैं analysis करके बताओं, तो आज भारत म कितने super market खुलने वाले हैं, आपको थोड़ा सा करना पड़ेगा, क्यूंकि super market खिलेंगे, mall खुलेंगे, किस area में, किस तरीके का departmental store बन रहा है, आपको ये चीज़े धियान रखनी पड़ेंगी, और आपको दिखेगा भी उसी तरीके से, अगर मैं, जो मैंने research करा और पाय कि आज इंडिया में करीब करीब 1500 से जादा super market खुल रहे हैं, 500 से जादा mall खुल रहे हैं, बात समझ रहे हैं, कितने सारे तो development store खुल रहे हैं, तो यानि ऐसे समझ के लगता है कि franchise model आने वाले time में बहुत ही अच्छा काम करके देगा, क्यूंकि smart city बन रही है, छोटे छोट everything से brand हुए, food से लेके everything, वहाँ पे दुकाने भी खुलती हैं, तो इस तरीके से देखा जाए, तो franchise के model में अगर आप एक अच्छे तरीके से आगे बढ़ते हैं, तो आपका वविश्य उजवल हो सकता है, लेकिन जैसे मैंने कहा, आपको market research करनी पड़ेगी, जैसे एक business को क करने के लिए आपको market research करना पड़ता है, यानि जहां पे भी आप कोई business start करने वाले हैं, तो location क्या है, क्या वहाँ के localities में कितना earning का source रहता है, क्या उसकी, बतलब किसी भी तरीके से आपको एक survey उठाना है, अगर ओ लेडी उस चीज को को कोई कर रहा है, तो क्या रहता है कैसे behavior है लोगों का, आपको market research करनी पड़ेगी, उसकी एक मैंने detail में वीडियो बनाई है, वो जरूर देख लीजिएगा, अब बात करते हैं कि अगर आप franchise लेना चाहते हैं, तो क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आपको अपना budget, जी हैं, budget का मतलब कि आप एक franchise लेने में कितने लाग रुपे खर्च कर सकते हैं, अगर हम बात करें, जो छोटे लेबल पे जो franchise देते हैं, दो लाग से लेके पांच लाग के बीच में आपको एक franchise मिल जाती है, तो पहले तो budget अपना निधारत कर लो, दूसरी बात क्या होती है, कि जैसे मैंने बताये कि area और location वो भ planning करके चलनी पड़ती है, आप future का मतलब ये हो गया, कि भविश आने वाले time में क्या होगा area का location ये सब जान के आपको करना है, अगर गाओं के label पे कर रहे हो, तो आप मतलब जो किसान है, call center खेल सकते हो, computer की franchise ले सकते हो, जहां पे लोगों को computer सिखा हो, तो गाओं के label पे वो आप कर सकते हैं, सहर के label में हैं, आप तो बहुत सारे हैं, सहर के label में हैं, तो आप मैं आपको बता देता हूँ, क्या-क्या आपके पास opportunity of franchise लेने की, service, retail, financial service, real estate, travel, hotel, food, and beverage, lifestyle, education, entertainment, automobile, IT, health, and beauty, care ऐसे छेतरे हैं, जहां पे खूब समभावने आए हैं, जहां पे बहुत सा लगी होगी, और भी ऐसे वीडियो देखने के लिए, आप हमारे चैनल को subscribe करें, like करें, I know कि ये वीडियो थोड़ी थी छोटी है, और मेरे वीडियो 15 और 20 मिनट की होती है, because मैंने सिर्फ आपको ये बताए कि franchise होता क्या है, बहुत ही अच्छी भासा में आपको समझा दिय होगी, और भी ऐसे वीडियो देखने के लिए, आप चैनल को subscribe करें, like करें, और आने वाली वीडियो में ये देखेंगे, कि अगर आप Amul के franchise लेना चाहते हैं, तो क्या process है, अगर आप पतंजली का लेना चाहते हैं, लेज, या फिर जितने भी branded है, I will try कि मैं एक वीडियो बना दूँ, या फिर time to time एक एक दो दो वीडियो हम बनाते रहें, आप comment box में लिगिए, कि सबसे पहले आप किस franchise के बारे में जानना चाहते हैं, किस franchise के बारे में उच्छूख हैं जानने के लिए, कि अगर ये franchise लेंगे, तो हमारी जिन्दिगी बन जाएंगी, I hope ये